हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with Vinny में। आ, हम लोग जैसे कि लास्ट टाइम बात कर रहे थे, I hope आप लोग बिल्कुल पॉजिटिवली अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे और बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोग, मुझे पता है। और इसलिए मैं बस मेरी यही दुआ है कि आप लोग जिस भी एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं उसमें सक्सीड हों और मेरी ये थोड़ी सी मदद, मतलब थोड़ा सा आ, ये वीडियोस के ज़रिए आपकी हेल्प कर सकें ताकि आप आगे पढ़ पाएँ, जो कुछ डाउट्स हैं क्लियर हो जाएं। इसलिए दोस्तों अब हम वेस्टर्न टाइमलाइन से पढ़ाई कर रहे थे, वेस्टर्न टाइमलाइन वेस्टर्न आर्ट की पढ़ाई कर रहे हैं। यूनान तक हम लोग आ चुके हैं। यूनान का पार्ट वन हम लोग लास्ट वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ, उसका इंट्रोडक्शन बता चुकी हूँ और आज हम यूनान की वास्तुकला पे फोकस करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, मेरे चैनल का वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ इससे पहले जो यूनान का इंट्रोडक्शन पार्ट है वो ज़रूर देखें। उसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उससे भी जा सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल पे विज़िट करें, चैनल सब्सक्राइब का बटन दबाएं ताकि मुझे भी पता चले कि कितने लोग मेरे सपोर्ट में हैं, मीन्स चाहते हैं कि मैं और वीडियोज़ बनाऊँ। थोड़ा अप्रिसिएशन मिलता है दोस्तों उससे, इसलिए बोल रही हूँ। तो हम आगे बढ़ते हैं। देखिए ये सब इंट्रोडक्शन का पार्ट हम लोग पहले वीडियो में मैं बता चुकी हूँ, तो आप उसको देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा ये सब कि कैसे तीन भागों में डिवाइड है ग्रीक का समय, कैसे अंधकार युग से उजाला युग ग्रीक लेके आया, कैसे कला इतना डिफरेंट हो गई, अब बहुत मतलब एक नई पहचान मिली। वो चीज़ें हमने उसमें इंट्रोडक्शन में डिस्कस कर चुके हैं। और अब हम जैसे हमने मिस्र के वास्तुकला को डिस्कस किया था, वैसे हम लोग यूनान के वास्तुकला को डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। देखिए, ग्रीक वास्तुकला हालांकि साधारण आकर्षक थी, मीन्स सिंपल थी लेकिन अट्रैक्टिव थी। कैसे? इसकी सुंदर विशेषता कैसे, किस पे डिपेंड करती थी? उसके स्तंभों पे, उसके पिलर्स पे। कुछ भी चीज़ है, आ, हम ये समझेंगे कि सबकी अपनी अपनी पहचान थी, मैं बताती आ रही हूँ। और वैसे ही यूनान की architecture का मेन जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन था वो पिलर्स था। आप कोई भी टेम्पल देखो यूनान का, कोई भी उस समय का काम देखो, आपको सबसे पहले उसके पिलर्स ही दिखेंगे और पिलर्स दिखेंगे that means वो yunaani kala से बिलोंग करता है। तो ये चीज़ उसकी वो थी। यूनान मतलब जो स्तंभ थी, स्तंभ पे ही उसका रूफ मीन्स जो छत थी वो टिकी हुई थी, है ना। ये ये चीज़ें जो है वहाँ के वास्तुकला में हमें देखने को मिली। दूसरी चीज़ क्या थी कि अब आप बोलेंगे कि यार स्तंभ तो तुमने पहले भी बताया था, मिस्र में भी पढ़ा रहे थे, उसमें भी तो स्तंभ थे, उसमें भी पिलर्स हमको दिख रहे थे। तो जी हाँ, पिलर्स थे, लेकिन जो ये पिलर्स थे मिस्र में वो अंदर के साइड थे, लेकिन ग्रीक में तो सबसे पहले अगर आप देखोगे तो ही सबसे पहले पिलर्स ही दिखते हैं, उसके बाद जो गर्भगृह अंदर का मीन्स हॉल, गर्भगृह, ये सब चीज़ें बाद में अंदर जाते हैं, लेकिन मेन सबसे पहले क्या था, पिलर्स थे जिस पे वो खड़ा थे। ठीक है, तो ये चीज़ क्लियर हो गई, इससे वो अंतर था। दूसरी चीज़, इसमें जो मेहराब थी, आर्क्स थी, वो डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ नहीं करी गई थी। हम्म, और जंगलों में लकड़ियाँ उपलब्ध होती थी तो लकड़ियों का भी यूज़ करने लगे। माउंटेन्स, चट्टानों से उनको बहुत चमकदार संगमरमर प्राप्त हुए थे। तो इसीलिए मैंने आपको पहले बताया था इंट्रोडक्शन में कि कैसे 620 ईसा पूर्व के अराउंड इन लोगों ने मार्बल की मूर्तियाँ बनानी शुरू करी थी। और काफ़ी काफ़ी लोगों का आज भी ये मानना है कि उसी समय से ग्रीक का आरंभिक युग शुरू हुआ था, जबकि उससे पहले भी हो सकता है और उसके बाद भी हो सकता है। तो बहुत लोगों का ये भी मानना था। तो ये हम बता चुकी हूँ पहले। तो ये इसलिए हुआ था क्योंकि वहाँ पे मार्बल बड़े अच्छे से संगमरमर इनको प्राप्त हुए थे माउंटेन से नेचुरली। हम्म और हाथी दांत का भी उपयोग किया, कांस्य का भी उपयोग किया, लेकिन ये चीज़ें बाहर से आती थी उनके यहाँ, वो खुद उनको वहाँ से ऐसे प्राप्त नेचर से नहीं होती थी। तो ये एक जनरल इंट्रोडक्शन है, आप अपने दिमाग में रखेंगे तो आपको क्वेश्चंस क्रैक करने में बड़ा ईजी होएगा। अब मेन चीज़ architecture styles. Styles means questions में बहुत बार आता है दोस्तों कि ऑर्डर क्या होता है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है ये आपका ऑर्डर है। आ, कैसे? तो ऑर्डर मतलब वो किस आर्किटेक्ट, किस वास्तुकला, किस स्टाइल में बना हुआ है, उसका स्टाइल क्या है, बनाने का स्टाइल क्या है, वो उसका ऑर्डर होता है। तो मुख्यतः वो तीन प्रकार के थे, डोरिक, आयोनिक और कॉरिंथिनियन। तो ये तीन को हम डिटेल में पढ़ेंगे। इस समय यूनानियों ने इस चीज़ को एक निर्धारित कर दिया था, मीन्स ऐसा कि ऐसा बनेगा भाई, और उसी को लोग फॉलो करते गए। मॉडर्नाइजेशन में भी उसी चीज़ को वो architecture वास्तुकला के लिए यूज़ में लाते गए। सेकेंडली इनका जो अनुपात होता है, प्रपोर्शन, उसमें वो बहुत ही बेहतरीन था। मतलब हम देखेंगे मेसोपोटामिया ले लें, इजिप्ट ले लें, क्रीट माइसेनिया का दे लें, तो जो भी मूर्ति रिलीफ्स ये सब थी तो उसका कुछ प्रपोर्शन थोड़ा बहुत, किसी के हाथ तो एकदम सपाट हैं और बिल्कुल मतलब अलग-अलग था, है ना। लेकिन अब हम जब यूनान का देखेंगे तो यूनान का मैं एक मूर्तिकला से इसलिए बहुत जनरल समझा रही हूँ आपको क्योंकि हम एक साधारण देखते हैं ना, आप ग्रीक की मूर्तियाँ देखेंगे तो आप देखेंगे उसमें कि वो इन जनरली, हाँ वो ह्यूमन फॉर्म में है, जो आज का ह्यूमन है उसकी ही मूर्ति मूर्ति में चेंज हो गया, मतलब उसका वो इतना रियल और इतना प्रोपोर्शनेट रहता था। तो ये प्रोपोर्शन के नाम से जाना जाता था, चाहे वो वास्तुकला हो, वास्तुकला में भी उन्हें बहुत मैथमेटिकल प्रोपोर्शन यूज़ करके, अनुपात को यूज़ करके बनाया गया था। पिलर बनाना इज़ नॉट ईजी है ना, इतने पिलर्स उस तरह से बिल्कुल उसका डिस्टेंस वगैरह सब करके पूरा प्रोपोर्शनेट बनाया गया था। तो ये भी एक उनकी क्वालिटी थी। अब हम देखते हैं सबसे पहला ऑर्डर डोरिक ऑर्डर क्या था। तीन ऑर्डर थे, सबसे पुराना ऑर्डर डोरिक ऑर्डर था। अब बताया गया है कि ये तीन भागों में विभाजित है डोरिक। कैसे?
सबसे पहला हिस्सा क्या था? निचला हिस्सा, जो ये इसको कहते हैं चरणों का चबूतरा, पहला हिस्सा हो गया आपका ये। दूसरा हिस्सा था, ये था स्तंभ का हिस्सा, ये वाला, ठीक है, जो पिलर। और तीसरा हिस्सा क्या था? तो ये जो रूफ और स्तंभ के बीच का जो हिस्सा था, ये तीसरा हिस्सा जिसको एंटीब्लेचर कहते हैं। तो ये तीन मेन हिस्से में डोरिक ऑर्डर डिवाइड था, ठीक है। अब जैसे ही ऊपर ऊपर चढ़ते हैं, कहते हैं पिलर्स में जैसे ऊपर चढ़ते हैं तो इसकी ये चीज़ कम होती जाती है, दिख रही है, ये इससे ये कितना छोटा है, तो ऊपर जाते जाते ये कम होती जाती है, ठीक है। दूसरी चीज़, अब पिलर के जो ऊपर की ये चीज़ है इसको एबेकस कहते हैं, ये टेढ़ा दिख रहा है आपको वो, और उसके ऊपर जो ये स्क्वायर तकिए वाला हिस्सा है उसको कहते हैं कैपिटल। हम्म, अब ये हो गया पिलर्स के ऊपर का भाग कैपिटल, नो डाउट। अब कैपिटल और जो ये रूफ है, ये रूफ दिख रही है, इन दोनों के जो बीच का जितना बड़ा हिस्सा है उसी को कहते हैं हमारा जो तीसरा भाग है वो एंटीब्लेचर। तो ये एक बहुत क्लियर कट है, इसमें कोई डिस्कशन कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इतनी चीज़ है। अब आगे देखते हैं, तो ग्रीक वास्तुकला वास्तुशिल्प वैज्ञानिकों ने इस खंबे के मध्य भाग को थोड़ा सूझबूझ के बनाया। जो मेन जो खंबे का जो मिडिल पोर्शन है, जो पिलर्स हैं, उसको बहुत दिमाग से बनाया। क्यों दिमाग से बनाया? चाहे हम कितनी भी दूर खड़े हों वो स्ट्रेट ही दिखता है। दिखने में बहुत इजी है कि यार क्या है, एक पिलर ही तो है, लेकिन हम पेंसिल से एक लाइन खींच के देखें तो हमको समझ आता है। ऑब्वियसली जब हम एक स्केचिंग मतलब स्टार्ट करते हैं तो हमको पता होता है कि हम जब हम प्रीवियस फाउंडेशन पढ़ते हैं तो यार एक लाइन खींचना पेंसिल से कितना टफ है, नॉट इजी. तो वही चीज़ है, अगर एक लाइन हम नहीं खींच सकते तो उस प्रकार से एक इतना लंबे खड़े खड़े और बिल्कुल प्रोपोर्शनेट पिलर बनाना बहुत दिमाग यूज़ करके और उनने वो बनाया था, बिल्कुल अप्रिशिएटिंग है ये। दूसरी चीज़, वो एक मतलब जो खंबा है, पिलर है, वो एकदम स्ट्रेट दिखता है, एक खड़ा खंबा दिखता है, लेकिन वो खंबा एक ही उससे नहीं बना गया है, उसको इंडिविजुअल पार्ट अलग-अलग तैयार करते थे और उसको जोड़ देते थे। किसके सहारे जोड़ते थे? देखिए यहाँ लिखा है, बाद में लकड़ी या धातु की छड़ उसके हेल्प से उसको जोड़ देते थे, अलग-अलग बना के, और उससे वो रॉड से जोड़ देते थे, ठीक है। और चीज़ क्या थी, तो 16 से 20 नक्काशीदार वो लंबी रोल तैयार करते थे, उसको उसके ऊपर लगा देते थे। ये आप देख सकते हैं, ये लिख रही है लंबी लंबी आपको जो पिलर्स पे, वो ये लगा देते थे। यह सब स्तंभ प्रधान बन गया था, कैपिटल बनाया, कैपिटल की छत तक की संरचना के घटक को एंटीब्लेचर कहते हैं, वो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। अब एंटीब्लेचर को भी तीन भागों में डिवाइड किया था, तो क्या क्या है वो तीन भाग देखते हैं। आ, ये है एंटीब्लेचर, ठीक है, ये आपका कॉलम, और ये जो ऊपर का हिस्सा है मैं बता दूं, इसको कहते हैं पेडिमेंट।
त्रिभुजाकार शीर्षाग्र, हिंदी में कहते हैं शीर्षाग्र, ये वो हिस्सा है रूफ का जो हिस्सा जिसमें ये ट्रायंगुलर फॉर्म में रहता है, ये पेडिमेंट होता है। अब एंटेबलेचर में क्या था, वो तीन भाग में डिवाइड था, कैसे, तो देखें, सबसे पहले ऊपर वाला जो है फ्लैट स्क्वायर हॉरिजॉन्टल बीम, मतलब एक जो हॉरिजॉन्टल उसमें एक बीम थी उसको कहते हैं फ्रीज। जो ये ये आप देख रहे हैं, ये ये वाली चीज़, ये है फ्रीज आपकी। दूसरी चीज़ इसी के ऊपर जो ये पतली लाइन पट्टी दिख रही है स्क्वायर, ये था आपका कॉर्निस। और जो ये लंबी लंबी ये दिख रही है, ये ये है आपका ट्राइग्लिफ्स। तो ये तीन एंटेबलेचर में भी कंटेंट था, कोई ज़्यादा लोड नहीं लेना है, बहुत इजी है। डोरिक तो बहुत ही सिंपल सा है। देखिए मोस्टली कोई भी ऑर्डर हो वो अपने कैपिटल पे डिपेंड करता है। तो ये इसका एक सिंपल सा कैपिटल था, ये आप देख चुके हैं, उसको आप डिटेल में बता चुके हैं। मोस्टली ये सब चीज़ें कॉमन है, लेकिन एक कैपिटल से हम बोलेंगे कि आगे ऑर्डर चेंज होते जाते हैं, ठीक है। तो ये एक सिंपल सबसे पहला डोरिक था। अब देखते हैं आयनिक क्या है। तो इस क्रम में डिज़ाइन शैली मुख्य रूप से सजावटी, प्रभावशाली, नाजुक और सुरुचिपूर्ण है। मीन्स एक डिज़ाइन फॉर्म आ गया, वो जितना सिंपल था इसमें उतना ही डिज़ाइन हम देख सकते हैं। देख लीजिए आप इसमें कैसे। दूसरी चीज़ क्या है, यहाँ भी नीचे से ऊपर जाते वक्त वो नीचे पिलर का जो आकार है वो कम हो जाता है। हर पिलर के नीचे अपना सेपरेट बेस है। कैसे है ये देखिए आप, ये दिख रहा है आपको, सेपरेट बेस है। जबकि डोरिक में ये चीज़ नहीं थी। डोरिक में हम सेपरेट बेस पे नहीं खड़े हो रहे थे, हम वो वो तीन सीढ़ियों पे ही सीधे अपना पिलर बन गया था। फिर क्या था, जाता है सेपरेट बेस है, दो गोलाकार पत्थरों की पत्तियों से बना होता है। एक आकर्षक कैपिटल, वो नीचे आपको दिख गया वो बेस, एक आकर्षक कैपिटल आयोनिक क्रम की विशेषता है। ये जो कैपिटल है ये एक अट्रैक्टिव वही आयोनिक उसकी विशेषता है। कैपिटल की तरह तकिया में है ना, पत्थर पर अलंकरण हुआ है, मोती काल और अंडाकार और धनुष के आकार के पत्ते पत्थर के दोनों सिरे को पर ये मतलब ये पत्ते वत्ते ये सब बने हैं और पत्थरों के दोनों सिरों पर इस प्रकार से ये राउंड फॉर्म में ये जो डिज़ाइन है ये आयोनिक का, आयोनिक को इससे जाना जाता है, ठीक है। किया गया है चौकोर फ्रेम, ये जो हॉरिजॉन्टल ये दिख रहा है आपको, ये चौकोर फ्रेमों का उपयोग ऊपर भी और नीचे भी यहाँ पे किया गया है। तो ये जो है ओवरऑल ये आयोनिक है, आप इसको देखिए, फ्रीज वही है, यहाँ भी, यहाँ भी एंटेबलेचर है, यहाँ भी ये कॉलम है, बेस डिफरेंट है, है ना। ये जो आपका इसको इंग्लिश में देखिए स्टाइलोबोइड बोलते हैं, जो मैं निचला हिस्सा बोल रही थी।
तो ये जो चीज़ है इसके ऊपर बस सेपरेट बेस है, हम देखेंगे पेडिमेंट, कॉर्निस, ये सब यही है, फ्रीज है ऐसा का ऐसा, ट्राइग्लाफ्स भी बनते हैं, कभी नहीं बनते, ऐसा नॉट सो श्योर, बस कैपिटल डिफरेंट है, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी आयोनिक थी। अब हम आते हैं कॉरिंथीनियन में। कॉरिंथीनियन क्या है, तो देखिए कॉरिंथीनियन में ऐसा बोलते हैं कि रोमन ने इसको ज़्यादा यूज़ में लाया। क्यों? क्योंकि अब बाद में जो रोमन आएगा, क्योंकि कॉरिंथीनियन बना ही लास्ट पीरियड में था, मींस हेलेनिस्टिक पीरियड जो है उसी में बना था। बना क्या था कि वो डोरिक को तोड़ के कॉरिंथीनियन का काम करने लगे थे, ये चीज़ थी उसमें बस, और कोई क्राइटेरिया नहीं था, तो यही था। तो कोरिंथीनियन क्या था, तो कोरिंथ एक रीजन था, यहाँ लिखा हुआ है देखिए, यूनानी राज्य जो था बहुत सादगी के उसमें रहते थे, लेकिन कोरिंथ जो था एक जगह का नाम था ये, वहाँ के लोग बहुत फैशनेबल थे, उन लोग को डिज़ाइंस, ऑर्नामेंट्स, इस तरह का वो अपीयरेंस और ये सब चीज़ें बहुत पसंद थी। तो उनको ये लगता था यार कि डोरिक वो कितना सिंपल है, तो उसके लिए वो लोग देखो वो आयोनिक से भी बढ़कर आलेखन करने लगे, पत्तियां, फूल इतना सुंदर वो करके, और इस प्रकार से वो खंभे तैयार करने लगे, जिसको हम क्या कहते हैं, कोरिंथीनियन के नाम से जानते हैं। इस क्यों कोरिंथियन? क्योंकि वहाँ के कोरिंथ लोगों ने उसको बनाया था, ठीक है। कैपिटल एक उल्टी, इसमें जो कैपिटल है वो कैसी है देखो, फिर इसमें भी कैपिटल ही डिपेंड करता है। तो ये एक उल्टी घटी के समान है, आप नीचे देख सकते हैं, उसमें क्या बेल पत्तियों और सजावटी डिजाइनों से इसको सुसज्जित किया गया है। अब हमने एक चीज़ तो पढ़ ली, ये था हमारा ऑर्डर, बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा था। लेकिन एक और इम्पॉर्टेंट हिस्सा है कि अब हमने पिलर्स तो देख लिए, अलग-अलग प्रकार के होते हैं, अब पिलर्स को लगाते कैसे थे, है ना, लगा के कैसे डिज़ाइन बनाते थे। मतलब ज़रूरी है क्या कि कुछ चीज़ तो होती होगी उनकी कि यहाँ पे पिलर्स लगाएंगे, बाहर लगाएंगे, कैसे लगाएंगे, कैसे नहीं लगाएंगे, कहाँ दीवार लगाएंगे, ये सब चीज़ें। तो उस पर भी कुछ इजिप्ट के टेम्पल्स डिपेंड करते थे, उसका स्टाइल डिपेंड करता था, उसके टाइप्स डिपेंड करते थे। तो सबसे पहले यूनानियों ने स्मारकों के निर्माण के बावजूद मंदिरों को खड़ा करने के लिए अपनी सभी कलात्मक प्रवीणता का उपयोग किया। उनका उद्देश्य देवताओं की मूर्ति को आश्रय प्रदान करना था। अब उनने, मैं अपने इंट्रोडक्शन में बताई हूँ आपको, क्या बताया मैंने कि उनने बोला था जो हमारे गॉड हैं, भगवान हैं, वो उनने उनकी मानवीकरण करा, उनकी मूर्तियां बनाई। तो अब ऑब्वियसली उनको घर भी देना ज़रूरी है, मतलब घर में भी विसर्जित करना ज़रूरी है, इसलिए उनने मंदिर निर्माण करने लगे। वो एक थॉट प्रोसेस आ गया उनका कि नहीं, उनके लिए मंदिर ज़रूरी है, और उनने भगवानों की मूर्तियां स्थापित करने के लिए मंदिरों का निर्माण शुरू किया। लेकिन अब क्या होता था, मंदिरों का निर्माण किस फॉर्म में, मीन्स कहाँ क्या रखते थे, ऐसा तो नहीं बाहर मूर्ति खड़ी करी के अंदर क्या, तो क्या था उनका, तो हम मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था क्रीट में कि एक मेग्रॉन बनता था चार स्तंभों में, वहाँ पे वो सेंटर में वो कुछ जो हवन जैसी उस जगह पे वो करते थे, वो मेग्रॉन करा था, बड़ा हॉल था वो। तो उसी हिसाब से उसी को ध्यान में रखते हुए एक आयताकार रेक्टेंगुलर चैम्बर बनाया था, जिसमें मूर्ति बीचों बीच वहाँ रखते थे, जिसको कहते थे गर्भगृह, इंग्लिश में कहते हैं सेंट्रोम सेला।
वो चीज़ थी, ठीक है। उसको फिर उसके आसपास दीवारें खड़ी करते थे, है ना, दीवारें खड़ी करी। अब जो है बाहर खंबे रहते थे, है ना। अब खंभों में क्या था, तो खंभों में एक स्टाइल था डाई स्टाइल। डाई स्टाइल कैसा था, सबसे पहला जिसमें ओनली टू कॉलम्स थे, ये दो कॉलम, ये दिख रहे हैं, दो पिलर्स, दो पिलर्स बनाएंगे तो वो डाई मतलब टू स्टाइल में हो गया। लेकिन अब वो पिलर्स से तो पूरा छत खड़ी नहीं कर सकते, तो ये साथ में ये जो देख रहे हैं आप, ये वॉल का सपोर्ट देते थे, इसको कहते हैं एंटीज। ये दिख रहे हैं, तो ये दो एंटीज दो पिलर, ये मिलके क्या बन जाता है, हमारा डाई स्टाइल बन जाता है। लेकिन अब आगे समय बढ़ा, कैसे बढ़ा समय, तो अब इनको कॉलम बढ़ाने की ज़रूरत पड़ी, तो फिर इन्हें चार कॉलम्स बनाए, चार कॉलम वाला। तो चार कॉलम वाला जो मंदिर था वो क्या कहलाता था, प्रो स्टाइल, ठीक है। फिर फिर क्या हुआ, जो प्रो स्टाइल था, लेकिन फिर वो चार आगे में था पहले, लेकिन अब आगे को रिपीट करा, आसपास में भी चार चार लगा दो, है ना, एक एक इधर वॉल कर दी, इधर आसपास भी चार को, तो उसको क्या बोलते हैं फिर, एम्फी प्रो स्टाइल, ये दिख रहा है। और फिर फिर जो धीरे धीरे क्या हुआ, तो धीरे धीरे कॉलम्स इतने बढ़ गए कि पूरी रूफ से उस पर खड़ी होने लगी, पूरी चीज़ें उस पर खड़ी होने लगी। तो ये देख रहे हैं आपकी कितना घने कॉलम, जो पैर्थेनॉन में भी हम आगे देखेंगे, तो वो जो कॉलम है वो होता है पेरीपेट्रल स्टाइल, उसको इस स्टाइल में बोलते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा एक नॉलेज के उससे कि आप समझें कि कोई भी टेम्पल इस स्टाइल में है तो that means क्या, तो वो उसका कॉलम्स पे, उसके पिलर्स पे डिपेंड करता है। तो ये एक इन जनरल ग्रीक के टेम्पल का डिज़ाइन था। आगे ऐसे पिलर्स, बीच में आप देख रहे हैं कैसे दीवारें खड़ी है और दीवारों के मेन पे उस पे हमने डाइटी सैंक्ट्रम जो गर्भगृह सेला सिचुएट है, ठीक है। अब किसी गर्भगृह में एक गेट होते थे, किसी गर्भगृह में दो गेट, वो डिपेंड होता था, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं, फिर आप आते हैं वही आरंभिक युग में, जैसा कि हम लोग मिश्र में पढ़ चुके हैं कि आरंभिक युग में कैसा वास्तुकला थी। तो ये पंद्रह टाइम आपको मैं बता चुकी हूँ पहले। अब देखें सातवीं शती ईसा पूर्व में यूनानी उपासना गृहों का स्वरूप स्थिर हो जाने पर उन्हें अलंकृत हेतु प्रतिमा एवं चित्र बनाने वाले कलाकारों की आवश्यकता हुई। काष्ठ के भवनों पर मिट्टी के रंगीन खिलौनों से प्रवेश द्वार अलंकृत होते थे, ठीक है, प्रवेश द्वार अलंकृत होते थे। कहीं कहीं चित्रकारी भी होती थी, जो एंट्रेंस है उस जगह पे भी अलंकृत होती थी। उपासना ग्रहों के प्रवेश द्वारों का शीर्षाग्र, जो पेडिमेंट हम बता चुके हैं, वो त्रिभुजाकृति होता था। ये देखिए, आप देख रहे हैं कैसे ट्रायंगल फॉर्म में होता था, क्योंकि ये आर्किक पीरियड है, मैं आपको डोरिक में बता चुकी हूँ। तो यही चीज़ है बोला गया है इसमें कि ट्रायंगुलर ट्रायंगुलर फॉर्म में शीर्षाग्र बनते थे, और कैसे बनते थे वो, तो ये एक बार उसको समझाती हूँ इससे, रुकिए।
ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ज़ुएस ओलंपिया का पेडिमेंट है, हम आगे देखेंगे इसको। लेकिन इसमें क्या था तो ये ट्रायंगुलर फॉर्म में पेडिमेंट बनते थे। दूसरी चीज़, ये एंट्रेंस का वो था, शीर्षाग्र था। अब ये ये वाली चीज़ बड़ी रहती थी और ये वाली छोटी रहती थी, नीचे जाते जाते छोटी हो जाती थी। यहाँ बीच में पुरुष और जो मानव मनुष्य है या हो सकते हैं इनके भगवान है, उसका मूर्तिकरण होता था और नीचे आते आते पशु पक्षी एनिमल्स ये सब का वो करते थे। तो ये चीज़ जो है पेडिमेंट थी। यहाँ पे जो आर्किक पीरियड में डोरिक का फॉर्म काम ज़्यादा मिला है, क्यों? क्योंकि डोरिक सबसे प्राचीन माना गया है, ठीक है। तो ये इतना काम यहाँ पे आप समझ लें। अब है आगे हमारा अपोलो का मंदिर। कुछ प्रमुख आकृतियां हैं। तो अपोलो का मंदिर, ये अपोलो के दो मंदिर हैं, एक और आगे आएगा। और ये अभी कहाँ है? डेल्फी ग्रीस में है। सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के अंत का। किसने बनाया था? तो कोरिंथ के स्प्रिटहरस, जेनोडोरस और एगेंथोनॉन ने बनाया था। संगीत, सद्भाव और प्रकाश के देवता अपोलो का मंदिर है ना, अपोलो एक ग्रीक गॉड है, उनका मंदिर है ये। पैलेनेलिक अभ्यारण्य में सबसे महत्वपूर्ण और प्रमुख स्थान था। अपोलो का मंदिर एक बहुपत्नी क्षेत्र द्वारा समर्थित एक बड़ी छत के ऊपर स्थित है, ठीक है। उस सेंचुरी में एक बड़ी छत के ऊपर ये स्थित है। दूसरा है साइफियन ट्रेजरी, डेल्फी में ही है ये भी, ग्रीस में, पाँच सौ पच्चीस बीसी आयोनिक स्टाइल में ये बना है। साइफियन ट्रेजरी क्या है अब? तो ये एक इमारत थी प्राचीन यूनानी के पंत क्रेंथ डेल्फी के प्रसाद की मेजबानी के लिए बनवाया गया था इसको, ठीक है। आ, ये नगर राज्य जो सिफनोस प्रथम, उसका जो पवित्र मार्ग था उसका एक हिस्सा था, है ना। और अपोलो के जो सेंचुरी अभ्यारण्य के माध्यम से जुलूस मार्ग देवताओं के पक्ष को जीतने और दाता पुलिस की प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए खड़ा किया गया था। मतलब ये मान्यता है कि शायद वो जब उस समय उनका ये काम था तो उसके लिए वो खड़ा किया गया था। ज़्यादा देखने की इतनी ज़रूरत नहीं है, बस एक नॉलेज के लिए हमें पता होना चाहिए। एथेनियन ट्रेजरी ये डेल्फी ग्रीस में है, डोरिक स्टाइल में है, 510 से 480 बीसी में। मैं आपको ये डाई स्टाइल में बता चुकी हूँ, वही था ये। तो ये ये भी कहाँ है, तो ये एथेनियंस लोगों ने ही बनाया था और अपने घर के समर्पण के लिए, अपने लोगों के, अपने सिटी के समर्पण के लिए उन्हें ये बनाया गया था। अब ये एंशिएंट का ये बहुत इंपॉर्टेंट टेंपल हेरा का मंदिर। हेरा भी one of the Greek god थी। गॉड क्या थी देखिए, हेरा का मंदिर एक प्राचीन ग्रीक मंदिर है जो ग्रीक देवताओं की रानी, देवताओं की भी रानी हेरा पे समर्पित था। ये ओलंपिया का, ओलंपिया क्षेत्र में है ये ग्रीस में, और सबसे पुराना मंदिर है ओलंपिया का, ठीक है।
सभी ग्रीस इसको बहुत मानते थे। दूसरा हेरा का मंदिर है पाइस्टम, जो अब इटली में है, वहाँ पे है और 460 से 450 ईसा पूर्व में है, डोरिक में है। और फिर एक है अनुप्रिया का मंदिर, वो भी एजिना आइलैंड में अनुप्रिया का मंदिर है, 500 से 490 ईसा ईसा पूर्व में और डोरिक में बना गया। कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको पढ़ना, इसका नॉलेज ही काफ़ी है, इतना रटने की भी इसको कोई आवश्यकता हमें नहीं है, इसलिए टेंशन मत लीजिए। आगे इस युग की कला, अब आगे हमारा क्लासिकल युग, तो इस युग की कला के उदाहरण केवल खंडित अंशों के रूप में ही उपलब्ध हैं। कलाकारों का नाम मिलता है परंतु उनकी कलाकृति नहीं मिलती। शास्त्रीय काल को मानव रूप में देवताओं के आदर्शीकृत लेकिन तेजी से आजीवन चित्रण की ओर तेजी से विकास द्वारा चिन्हित किया गया था। इस विकास का मंदिरों की मूर्तिकला की सजावट पर सीधा प्रभाव पड़ा, क्योंकि प्राचीन यूनानी मूर्तिकला के सबसे बड़े विलुप्त कार्य कई बार मंदिरों को सुशोभित करते थे। ठीक है, तो अब इसका काम देख लेते हैं। टेंपल ऑफ ज़्यूस, देखो मैं इसका पेडिमेंट में आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ये ओलंपिया ग्रीस में है। Zeus is also one of the Greek god. 470 से 457 बीसी, डोरिक ऑर्डर स्टाइल है। और किसने बनाया है तो लिबोन ने इसको बनाया था। ये टेंपल ज़्यूस गॉड को समर्पित है। 422 ईसा पूर्व में थियोडोरियस सेकेंड ने स्वर्गीय रोमन साम्राज्य के में पैगानों के उत्पीड़न के दौरान अभ्यारण्य को नष्ट कर दिया का आदेश दे दिया था। जो थियोडोरियस सेकेंड थे उनने इसको नष्ट करने का आदेश दे दिया था। कब? पाँच फोर ट्वेंटी फाइव ए डी में, ईसा में, ठीक है। लेकिन हो गया था, बहुत कुछ नष्ट हो गया था। लेकिन देखिए ये क्या टेंपल था, मैं आपको पेडिमेंट उसमें पूरा कलर पिक्चर भी दिखाई हूँ। तो ये क्या टेंपल था, लेकिन उस वो आज आज इस स्थिति में नीचे आप देख लें तो उनने नष्ट करने का उसको आदेश दे दिया था। साथ ही साथ जो थोड़ा बहुत बचा भी था तो पाँच सौ बाईस और पाँच सौ इक्यावन में जो भूकंप आया उससे वो टोटल नष्ट हो गया था। अब आता है पैर्थेनॉन, मैं आपको बताई, पैर, देखिए पैरास्टाइल में है ये, एथेंस ग्रीस में है, डोरिक 447 बीसी 432 बीसी में है। किसने बनाया था तो इक्टिनॉस, कैलिक्रेटस और फिडियस ने बनाया था। पेरिकल्स जो किंग थे उनने इनको मतलब इन तीनों वास्तुकार को समझाया था, इसका डिज़ाइन समझाया था और इस प्रकार से बनाना है ये कहा था। ये टेंपल संगमरमर से बना गया है और 10 वर्ष लगे थे इसको पूरे करने में, ठीक है। इसमें क्या दो उसमें है, ये एक एथेना देवी पे है और एक पैर्थेनॉन के नाम से उसको जाना जाता है, ठीक है। इसके दोनों ओर आठ आठ खंबे हैं जो प्रवेश और तलछट पर रिलीफ है। आगे के समय में जब ग्रीस के नए उभरे, अब जैसे फिर क्या हुआ, ये पैर्थेनॉन तो था, लेकिन जैसे अब उनने नए ईसाई धर्म को एक्सेप्ट किया था यूनानी लोगों ने, तो उनने इसको चर्च में परिवर्तन कर दिया था। जो हम एंशिएंट ईसाई धर्म अर्ली एंशियंट क्रिश्चियन आर्ट देखेंगे, उसमें उस समय जो है ये चर्च में चेंज हो गया था। उसके बाद फिर जब टर्की आक्रमण हुआ तो उसको अब फिर आपने उन्हें उसमें मस्जिद में चेंज कर दिया था। फिर क्या हुआ, सेवन सिक्सटी, सेवनटीन सिक्सटी एट में जब युद्ध हुआ तो इस मंदिर में जो गोला बारूद रखा था उस विस्फोट से ये मंदिर पूरा ख़त्म हो गया था। मतलब वही मैं बोलती हूँ कि यूनानियों का तो ऑलमोस्ट यूनानी के जो टेम्पल थे वो सब नष्ट ही हो गए। एक और ये बहुत इम्पोर्टेंट एरेचथेम, एरेक्थियम बोलते हैं जिसको, एथेंस ग्रीस का था ये टेम्पल, आयोनिक फॉर्म में बना है, मतलब जो कॉलम्स हैं उसके वो आयोनिक उसमें बने गए। किसने बनाया था? तो नेसिकल्स ने बनाया था। अब इसमें क्या है, तो ये देखिए इसके दो मुख हैं, दो टाइप, दो तरफ से मुंह है। इस नीचे का जो, ऊपर का जो मुख है उसमें तो कॉलम्स वही टेम्प वो बने हुए हैं, पिलर्स बने, लेकिन जो नीचे का मुख है उसमें आप देख सकते हैं ये आ, कितने अच्छे से दिखी हुई है कि वो कॉलम्स नहीं है, क्या है इसमें, तो ये जो पुतलिकाएं हैं इस पे ये पूरी रूफ्स खड़ी है, जिसको क्या बोलते हैं, कैरियाटिड्स बोलते हैं। उसमें ये नीचे का हिस्सा जो है ये ऐसा बना हुआ है, और इस नीचे के हिस्से को क्या बोलते हैं, मेडिन पोच भी कहते हैं, प्रथम बरामदा है ना, इस उससे वो जाना जाता है। आगे है प्रोफिलिया, ये थोड़ा हाइट में जाके है, ग्रीस एथेंस में है, और जो 437 पे है, और फिडियास, इक्तिनोस और कैलिक्रेटस ने इसको बनाया था। ठीक है, अब हम देखते हैं कि एक्रोपोलिस क्या है, जो आपको बता रहे थे ना हम लोग जुएस और एक्रोपोलिस क्या एरिया है। तो एक्रोपोलिस एथेंस के एक्रोपोलिस एक प्राचीन जगह है, गढ़ के, एथेंस शहर के एक प्राचीन गढ़ में है, आ, मतलब जो एथेंस सिटी थी उसके ऊपर के हिस्से पे है, एक चट्टानी बरामदा पर स्थित है। कई के अवशेष शामिल हैं, प्राचीन इमारतें, महान वस्तु और ऐतिहासिक महत्व की सबसे प्रसिद्ध है पैर्थेनॉन। जो पैर्थेनॉन्स और अपोलो टेम्पल और इन सब का बहुत से अवशेष उस एरिया में प्राप्त है। वहाँ सब पत्थर पत्थर की एक सेंचुरी बनी हुई है, है ना, स्टोन सेंचुरी बोलते हैं जिसको, उसी को हम एक्रोपोलिस कहते हैं। एक बहुत ये टर्म्स बार बार आती है, ये लोकेशन बाद में आता है, Acropolis in Athens, what is this. तो ये बस इसलिए मैं बताना चाह रही थी कि वो एक एथेंस के ऊपरी भाग में हिस्सा है जहाँ पे हमें ये सब के अवशेष प्राप्त हुए हैं। ठीक है, अब हेलेनिस्टिक पीरियड जो लेट पीरियड है वो आया है। तो वास्तुकला के क्षेत्र में हेक्टर के बाद के राज्यवंशों में विशाल गहरी योजनाएं और बड़े परिसर थे, जो पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व तक ज़्यादातर शहर राज्यों से गायब हो गए थे। डोरिक मंदिर को लगभग छोड़ दिया था। मैंने आपको ये बताया कि डोरिक को लगभग छोड़ दिया था और अब कोरिंथिनियन टाइप से वो यूज़ करने लग गए थे। हेलेनिस्टिक वास्तुकला नाटकीय नाटक और दर्शक के अनुभव पर केंद्रित है, मतलब एक ड्रामेटिक फॉर्म में है, थिएटर्स वगैरह यहाँ पे बने हैं उस समय, ऐसे इन चीज़ों में ये डिपेंड है। सार्वजनिक स्थान और मंदिर लोगों को ध्यान में रख कर बनाए गए थे और इसलिए एक नए स्मारक पैमाने पर बनाए गए। कॉरिंथिनियन आदेश शास्त्रीय काल के दौरान विकसित किया गया था, लेकिन उसको जो एक हाइट मिली वो हेलेनिस्टिक के टाइम पे मिली थी। तो अब एक अपोलो टेंपल हम डेल्फी में देख चुके हैं पहले, वो आर्किक पीरियड में था, लेकिन ये एक और अपोलो टेंपल जो कि हेलेनिस्टिक पीरियड में बिलोंग करता है, डिडियामा टर्की जो तुर्की में अभी है। इस प्रकार का मंदिर है, ये देखिए किसने बनाया था, तो पायोनियस और डोफनिस ने बनाया था। दूसरा है तो वहाँ पे मैं बोल रही हूँ आपको थिएटर मिले हैं, तो पेरगेनॉन का थिएटर बरगामा ये भी टर्की में है, थर्ड सेंचुरी बीसी। किसने बनाया था, तो यूमेनस सेकेंड राजा ने बनाया था। और आते हैं तो आर्टेमिस का मंदिर, ये भी देखिए इसी प्रकार से कैसे पिलर्स पे खड़ा गया है। ये भी एफिसिस टर्की में ही था 590 बीसी बीसी में, और क्रोइसिस ने बनाया था। लेकिन ये आप पुराना देख रहे हैं, आज ये इस टेंपल की स्थिति ये है, ये पूरा नष्ट हो चुका है। तो यही चीज़ें थी दोस्तों, प्लीज़ इसको टेंशन लेके पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो काम मैंने आपको इतने डिटेल में बताए हैं, कोई ज़रूरत नहीं है कि हमको वो सब कुछ मुंह से रटा हुआ हो, नहीं। लेकिन कल को अगर आपके, मेरा उद्देश्य मैं इतने डिटेल में ये सब चीज़ें इसलिए बताती हूँ ताकि आप लोगों को कल को कभी भी कोई क्वेश्चन आए तो आपको एटलीस्ट ये तो याद हो कि ये हाँ ये वाला काम इस पीरियड में बिलोंग करता था। अगर आपको कुछ अरेंज करना हो तो भी आप उस चीज़ को यूज़ कर सकेंगे। इसलिए आप लोग इसको पढ़ें। अगर आपको कन्फ्यूजन लगता है, थोड़ा हेक्टिक लगता है, तो आप एक बार और पढ़ें, दो तीन बार अगर आप पूरा पूरा वीडियो देखेंगे तो बिल्कुल आपके दिमाग में कुछ तो आएगा। इसलिए आप लोग मतलब एक इसका बस मैं ये चाह रही थी वास्तुकला में इसका ऑर्डर स्टाइल समझे, इसका temple style समझें और बस जो जो काम होता है उसको एक बार देख लें, तो हमारा वास्तुकला एक तरह से निपट मतलब कंप्लीट हो जाएगा और वो बहुत ही कवरिंग है, बहुत स्कोरिंग भी है। तो बस यही मेरा उद्देश्य रहता है कि बस जैसे भी आपको थोड़ा बहुत मतलब मैं मदद कर सकूं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ और एट लास्ट कहना चाहती हूँ कि आपको कुछ भी डाउट्स होता है, कुछ भी आप पढ़ रहे हैं इतने अच्छे से पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल बहुत डाउट्स होते होंगे, क्रॉस क्वेश्चंस आते होंगे, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में you are most welcome. मैं बिल्कुल उसको पढ़ती भी हूँ और उसको रिप्लाई भी करती हूँ। अगर हो सकता है कि हम कुछ आपके कुछ कन्फ्यूजन क्वेश्चन से हम कुछ नए कंक्लूजन्स पे पहुँच सकें, जो मुझे भी कुछ नया आपसे पता चले। तो इसलिए बस यही है कि हम मिल के अगर शायद कुछ अच्छी पढ़ाई कर लें तो ये हमारे लिए अच्छा होगा, हमारे फ्यूचर के लिए अच्छा होगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो हम मूर्तिकला का लेके आएंगे, पूरा मूर्तिकला समझेंगे, उसके भी थोड़ा सा स्टाइल चेंज हुआ है और कैसे क्या एक क्रांति ही आई थी, मतलब बहुत ही बढ़िया काम था। और अभी भी हम उस स्कल्पचर को देखें तो वो लगता है कि नहीं ये यूनान का स्कल्पचर है। तो ये पढ़ेंगे। अभी आप लोग इसका ये पार्ट कर लीजिए, तब तक के लिए bye bye, thank you so much दोस्तों, थैंक यू सो मच।